Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो ये हमारी टॉपर सीरीज चल रही है और इसमें हम मैथ का सैंपल पेपर नाइन एडू कार्ड का लेकर के आए हैं आपके सामने। ओके, तो ये टॉपर सीरीज में हमारा एडू कार्ड का पेपर नंबर नाइन जो कि बेसिक के लिए हम सॉल्व कर रहे हैं। तो आइए हमारी टीम हमारे साथ में है और देखते हैं कितने क्वेश्चन कितने बच्चों ने सही किए हैं। वन बाई वन हम इनके सोल्यूशंस देखेंगे और क्वेश्चन के साथ। तो भैया पहला क्वेश्चन उठाते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन पहला क्वेश्चन कह रहा है कि the value of x such that the distance between this and ten unit. तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। दो पॉइंट की डिस्टेंस अगर टेन दी गई है, इनके और इनके बीच की अगर डिस्टेंस क्या दी गई है टेन, तो क्या फॉर्मूला लगने वाला है दो पॉइंट के बीच की डिस्टेंस टेन का। तो आंसर पूछा गया है एक्स की वैल्यू, तो आंसर है बी। चेक करिए nine comma minus nine comma three, बोलिए सही कि गलत है?
X one x to भी लिख सकते
वैसे सही है।
ओके, तो करेक्ट आंसर इसका फर्स्ट का आंसर है B minus nine comma three. So simple बच्चों, देखिए एक पॉइंट मान लीजिए ए, दूसरा पॉइंट मान लीजिए बी, और ए और बी के बीच की दूरी कितनी है टेन। कितनी दूरी है टेन, तो स्क्वायर कर देंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, स्क्वायर करने के बाद हो जाएगा ए बी की दूरी का square equal to ten. Square करने से रूट का पंगा हट जाता है और सीधे सीधे आप इसको सॉल्व कर पाएंगे इस तरीके से। बोलिए क्लियर है सभी को?
Yes sir.
आगे चले ना, Well done.
Yes sir.
तो गाइज अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। अगला क्वेश्चन है the mode of a frequency distribution is give by the computing the mode group frequency table. तो भाई साहब इसमें सिंपली मॉड का फार्मूला पूछ लिया गया है। तो मॉड का फार्मूला सभी लोग को याद होगा, L plus F one minus F zero upon two F one minus F zero minus F two into कितना एच। बोलिए क्लियर है सबको?
Yes sir.
ये फार्मूला तो कोई भूलना नहीं चाहिए, अगर ये फार्मूला भूल रहे हैं मतलब आपकी तैयारी बहुत खराब चल रही है। Okay, so simple formula L plus F one minus F zero upon two F one minus F zero minus F two. Okay, मैं आपको बता देता हूं, यहां पर जो है, यहां पर F1 को बोलते हैं अपन मॉडल फ्रीक्वेंसी।
हमने बारह रूट टू आंसर
क्या बोलते हैं?
मॉडल।
मॉडल। जो F1 होती है वो मॉडल फ्रीक्वेंसी हुआ करती है, मॉडल क्लास की फ्रीक्वेंसी होती है। F0 जो होती है उसके पहले की पहले की क्लास को बोलते हैं प्रेसीडिंग, और F2 जो होती है उसके आगे की होती है, आगे की क्लास को बोलते हैं सक्सीडिंग। सो बन जाएगा बच्चों ये क्वेश्चन भी ना। Okay done. So question number two भी हो गया हमारा। क्वेश्चन नंबर टू के बाद बात करते हैं question number three. The vertices of an equilateral triangle are इतने, तो बताइए y की वैल्यू क्या होगी। तो फिर से एक बार यहाँ पर आपको यूज करना पड़ेगा डिस्टेंस फॉर्मूले के कंसेप्ट का, और डिस्टेंस फॉर्मूले का कंसेप्ट का थोड़ा सा यूज करके आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी और तीनों साइड्स निकालनी पड़ेंगी, और तीनों साइड्स आपस में एक दूसरे की क्या रखनी पड़ेंगी, इक्वल। यस, तो देखिए तीन वर्टाइसेस दिए गए हैं और तीन वर्टाइसेस दिए गए हैं आपके पास ओ ए बी, तो आप जानते हैं O A equal to A B equal to O B, as this is equilateral triangle, तो यूज करके आ जाएगा इसका आंसर रूट ट्वेल्व। बताइए क्लियर कि not clear?
Yes
okay, जो क्वेश्चन क्लियर ना हो उसका सोल्यूशन पूछेगा तो मैं सॉल्व भी करवाऊंगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। थर्ड हो चुका हमारा, थर्ड के बाद आ चुका है question number fourth. If in if a hexagon A B C D E F circumscribes circle, मतलब हेक्सागन जो है अपने ऊपर एक सर्कल सर्कमस्क्राइब कर रहा है, then A B plus C D plus E F equal to क्या होगा। तो भाई डायग्राम से क्वेश्चन सॉल्व होगा। आपके पास एक हेक्सागन बना लीजिए, ये हेक्सागन है। हेक्सागन क्या कर रहा है, सर्कल को सर्कमस्क्राइब कर रहा है, मतलब हेक्सागन ऊपर है और सर्कल अंदर है। क्वेश्चन को ठीक से पढ़िए, देखिए कौन किसको सर्कमस्क्राइब कर रहा है। यहाँ पर हेक्सागन कर रहा है सर्कमस्क्राइब, किसको, सर्कल को, मतलब सर्कल होगा अंदर और हेक्सागन होगा बाहर। इस तरीके से कुछ होने वाला है। तो आइए ये अपन ने कर लिया है। अब इसके बाद आपको क्या बोला गया है, इसके बाद आपको पूछा गया है हेक्सागन में कि A B plus C D plus E F किसके इक्वल होगा। A B plus C D plus E F, मतलब आपके पास जो साइड है A B plus C D plus E F, ये देखिए ये है ए से लेके बी और ये है सी से लेके डी और ये है आपके पास में ई से लेके एफ। ओके, तो A B plus C D plus E F किसके इक्वल होगा, तो जाहिर सी बात है जो बच गई हैं साइड्स उनके इक्वल हो जाएगा। तो ए बी के अपोजिट कौन है, ए बी के साथ में है बी सी और फिर है डी ई और यहाँ पे कौन है, एफ ए। बताइए आप लोग से बना है कि नहीं बना?
बिल्कुल सर बन गया बिल्कुल।
बहुत बढ़िया। अगर ये क्वेश्चन आपने कर लिया है इसका मतलब है आपका जो ब्रेन है एनालिटिकली और टेक्निकली सोचने के लिए तैयार हो चुका है। आपके अंदर क्रिएशन वाली एबिलिटी, अगर ये क्वेश्चन आप खुद से कर पा रहे हो मतलब आपके अंदर की क्रिएटिविटी आ चुकी है चीज़ों को बनाने वाली खुद से, ये बहुत अच्छी चीज़ होती है। और ओके, सो क्वेश्चन नंबर फोर भी हो गया डन गाइस, वेरी गुड। इसका ऑप्शन बी है, चेक कर लीजिए, करेक्ट आंसर इज बी। अब आइए बात करते हैं question number four, four three के सॉरी फोर के बाद फाइव। फाइव क्वेश्चन है, three identical cubes each of the volume सत्ताईस cubic centimetre join together end to end, what are the diam. भाई साहब अगर आप तीन क्यूबों को एक साथ ज्वाइन करोगे तो ट्वेंटी सेवन है, तो सत्ताईस सत्ताईस चौवन और इक्यासी, मतलब इसकी जो लेंथ हो जाएगी कितनी हो जाएगी, एट्टी वन। बोलिए यस और नो। और ब्रेड्थ ट्वेंटी सेवन ही रहेगी और हाइट भी कितनी रहेगी, ट्वेंटी सेवन। ठीक है, समझ पा रहे हैं आप मेरी बात को। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का देखिए भाई साहब,
सर आया आया ना तो सर बिल्कुल अपना।
आया सर सी है।
तो आंसर है इसका C, nine into three into three, ठीक है ना, nine into three into three.
क्या लगा ऐसा मतलब?
Twenty seven into three और इन तीनों को इंटू कर दो।
Okay, आपके पास कह रहा है कि रिजल्टिंग क्यूबाइड की जो डायमेंशंस होंगी वो क्या होंगी। ओके देखिए, चलिए सॉल्व करता हूँ मैं इसको, एक्सप्लेन कर देता हूँ। Three identical cuboid each of the volume 27 centimetre cubic. तो मान लीजिए इसको सॉल्व करता हूँ यहाँ पे, देखिए मैं आ, आपके पास में मान लो एक क्यूब था, ये देखो जी एक क्यूब दे रखा है और एक क्यूब का जो आपको वॉल्यूम है वो देख रखा है 27 सेंटीमीटर क्यूबिक। बोलो यस और नो। एक साइड मान लो ए, क्या मान लो ए, तो length into breadth into height, A का क्यूब बराबर कितना हो गया 27, यस और नो, सेंटीमीटर क्यूबिक।
हाँ।
क्यूब से क्यूब कैंसिल हो गया और पहले रूट लेना पड़ेगा, तो 27 का क्यूब कितना आता है बच्चों, 3। कितना आता है पता है कि नहीं पता?
थ्री।
हाँ।
हाँ थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन, तो इसका ए का क्यूब रूट हो जाएगा, ए ट्वेंटी सेवन का क्यूब रूट हो गया थ्री। मतलब आपके पास जो क्यूब है उसकी साइड कितने सेंटीमीटर है, थ्री है। कितनी है, थ्री। अब आप तीन क्यूब को जमा रहे हो, ये पहला क्यूब, ये दूसरा क्यूब और ये कौन सा क्यूब, तीसरा। तो बताइए टोटल तीन तीन तीन, बोलिए लेंथ कितनी हो जाएगी, नौ। और तीन क्यूब इधर में जमे हैं ना भाई, पीछे उनकी गहराई तो उतनी रहेगी, तो ब्रेड्थ कितनी हो जाएगी, थ्री, और हाइट भी कितनी रहेगी, थ्री ही रहेगी। यस और नो? तो इसका जो वॉल्यूम निकलेगा क्यूबॉइड का, लेंथ है नाइन, ब्रेड्थ बोलो कितनी है, थ्री, और हाइट भी कितनी है, थ्री। तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन थ्री जा कितना, एट्टी वन सेंटीमीटर क्यूब। समझ में आ गया? तो आंसर कितना हो गया, nine into three into three, correct answer is C. Done guys, चले आगे। तो फाइव का करेक्ट आंसर सी हो गया। चलो छठवां क्वेश्चन देखते हैं जी, six question, we are ready here. So guys, this question saying that if a chord of the circle R subtend an equal right angle at the center of the circle, then the area of the corresponding segment. भाई सब सेगमेंट का एरिया पूछा गया है, किसका पूछा गया है, सेगमेंट का। बहुत सारे बच्चों ने इसका एरिया सी लगा दिया होगा, हाँ ए लगाया है तो तुम लोग बहुत सही करे हो भाई साहब, बिल्कुल करेक्ट आंसर ए है।
ए लगाया है। लगाया है।
ओके डन, because segment का एरिया पूछा गया है, so how can you calculate segment. Segment का एरिया इक्वल टू ये जो पूरा का पूरा सेक्टर बन रहा है, सेक्टर में से ट्रायंगल माइनस कर दोगे, बोले यस और नो।
यस सर,
तो सेक्टर का एरिया कितना हो जाएगा, pi r square by four and triangle one upon two base into height, base भी आर है रेडियस भी आर है, तो one upon two r square minus हो जाएगा। बोलो बन गया पक्का, चले आगे।
यस सर।
चलिए फिर आ जाते हैं अगले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर है भाई साहब सिक्स के बाद सेवन। चलिए, what is the volume of the material in a spherical shell of inner radius r and the outer radius r. भाई साहब यहाँ पे देखिए मटेरियल का वॉल्यूम पूछा गया है, तो so simple, inner radius r है, आउटर रेडियस आर है, है ना, स्फेरिकल शेल। तो आप जानते हैं स्फीयर का जो वॉल्यूम होता है four by three pi r cube होता है, बोलो यस और नो। तो बाहर वाले गोले में से अंदर वाले गोले को क्या कर दो, माइनस, तो आंसर आ जाएगा सेवेंथ का ए। चेक करो, बोलो सही है, वेरी गुड बच्चों, अच्छी तैयारी चल रही है आप लोग की, अगर ऐसा है तो।
बिल्कुल सही।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है question number eight. Question number eight है tan theta equal to one है, then the value of sec theta plus cosec theta. भाई साहब ट्रायंगल बनाया, टेन थीटा की वैल्यू वन है तो वैसे जुगाड़ से भी कर सकते हो। थीटा बराबर कितने डिग्री, फोर्टी फाइव, थीटा बराबर कितने डिग्री, फोर्टी फाइव, तो आंसर हो जाएगा सेक पैंतालीस और कॉस पैंतालीस, हाँ यार कॉसेक पैंतालीस, क्लियर है। तो सेक पैंतालीस हो जाता है रूट टू और कॉसेक पैंतालीस भी रूट टू। कोई पूछ रहा था root two plus root two क्या होता है, टू रूट टू, क्लियर हुआ, Nice guys.
Yes sir.
Now question number ninth पे आइए। If three tan square x equal to one, okay ठीक है, एक्स की वैल्यू जीरो से लेके नाइन्टी डिग्री है, then what is the value of x, let's solve it. बोलो कितना आया आंसर, थर्टी डिग्री।
थर्टी।
चलो देखते हैं, very good, correct answer equal to thirty. Three tan x square equal to one है तो tan square x equal to one by three कर लिया, कर लिया, कोई दिक्कत? चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। Question number nine is done. Now question number ten, what is the position, what what is the positive real root of the equation. चलो भाई, तो इसके रियल रूट निकाल करके पॉजिटिव वाला बताना है। सो सिंपल क्वेश्चन भाई साहब। चलिए, तो दो रूट निकलेंगे, एक minus one upon eight और वन अपॉन एट। तो पॉजिटिव कौन सा हुआ?
यस सर
वन अपॉन एट। बोलो आंसर क्या होगा? ए। आंसर क्या होगा?
कैसे होगा?
ए। चलो नहीं आया समझ में वाला, चलो कोई दिक्कत नहीं है, देखते हैं क्वेश्चन क्या है।
नहीं।
Sixty four x square minus one का पॉजिटिव रियल रूट बताना है। सो गाइज हमारे पास जो क्वेश्चन है sixty four x square, question number eight है, sixty four x square minus one equal to कितना?
करना कर पाऊँगा।
जीरो। ठीक है बेटा, यस और नो? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? Sixty four x square minus one equal to zero, तो sixty four x square equal to बोलो कितना हुआ? वन।
वन।
हुआ कि नहीं हुआ? जीरो के उस तरफ चला गया, तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना हुआ? One upon sixty four. Square हटेगा तो क्या लगेगा? रूट लगेगा, और साथ में क्या आएगा? प्लस और माइनस। तो आंसर प्लस माइनस वन का रूट कितना, सिक्सटी फोर का कितना, तो दो रूट आए, एक आया प्लस वन अपॉन एट और दूसरा क्या आया है? माइनस वन अपॉन एट। तो पॉजिटिव वाला पूछा है तो कौन सा बताओगे? Plus one upon eight. Clear हुआ?
Yes sir.
चलिए
जिसका देखो वैसे कर सकते हैं।
तो इसका आंसर हो जाएगा ए। क्या हो सकता है इसका आंसर? ए। थोड़ा सा क्वेश्चन में मैं यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन है what is the positive real root. भाई साहब आंसर में तो दोनों दिए हैं, बट देखा जाए तो पॉजिटिव रियल रूट केवल वन अपॉन एट होगा, है ना।
One upon eight.
मतलब अब चलो ठीक है, हाँ वहाँ पे पॉसिबल होगा, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, करेक्ट।
Possible लिखना होगा सर। धन्यवाद।
यहाँ पे पॉसिबल रियल रूट्स होगा। ओके, तो यहाँ पे कर लो भाई साहब पॉसिबल।
तो मतलब कि गलत लिखा है।
चलिए बिल्कुल, चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, if radii of the two cylinder are in the ratio two ratio three and their height in the ratio of the five ratio three, then what is the ratio of their volume. बोलो बन गया भाई साहब, आंसर चेक करिए, इसका आंसर आया है ट्वेंटी रेशियो ट्वेंटी सेवन।
बन गया।
ठीक है, बहुत अच्छे, ट्वेंटी रेशियो ट्वेंटी सेवन। तो भाई सब कुछ नहीं करना है, आपको रेशियो दिया गया है, रेडियस का रेशियो दिया है, बोलो यस और नो। रेडियस का रेशियो कितना दिख रहा है? Two upon three.
Two upon three three.
Height का रेशियो कितना दिया है? Five upon three. अब volume one upon volume two, देखो पहला वाला वॉल्यूम कितना होगा? Pi r one square h one, बोलो यस और नो। फर्स्ट वाला वॉल्यूम कितना होगा? Pi r one square h one. दूसरा वाला volume pi r r two square h two. क्यों? क्योंकि शाश्वत सिलेंडर का वॉल्यूम होता है पाई आर स्क्वायर एच, बोलो हाँ।
Yes sir.
तो आप पहले वाले में रेडियस हो जाएगी आर वन, दूसरे वाले में हो जाएगी are to. पाई से पाई क्या हो गया?
अच्छा।
कैंसिल। चलिए रेडियस का स्क्वायर कर लीजिए, रेडियस कितनी दी गई आपके पास? टू बाई थ्री, तो टू बाई थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा? फोर अपॉन नाइन। और हाइट कितनी दी है? फाइव बाई थ्री, मल्टीप्लाई कर दो, बोलो आ गया समझ में? शाश्वत क्लियर?
ये आया वो।
Yes sir.
डन।
हाँ।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला question, question number twelve.
इसका तो
So simple guys, आप कह रहा अल्फा प्लस बीटा अपने पास है, then the value of alpha plus beta और प्लस अल्फा बीटा। हाँ भाई बहुत इजी क्वेश्चन, बोलो आंसर क्या आया?
माइनस टू
माइनस
चलो चेक करते हैं, माइनस टू बिल्कुल सही है, फुल मार्क्स मिलेंगे।
<clears throat> ओके, ये भी हो गया, माइनस टू हो गया। देन इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 13 की। Yes, 13, an integer is chosen at random 1 and 10, the probability that chosen number is divisible by 10।
B
भाई साहब 1 से लेके 100 के बीच में टोटल नंबर कितने डिवाइड होते हैं?
टेन।
10। तो टोटल केस 100 और फेवरेबल केसेस कितने?
दस।
10। तो प्रोबेबिलिटी कितनी? 1 अपॉन 1 अपॉन 10 एग्जैक्टली।
दस।
तो प्रोबेबिलिटी बनेगी 1 बाई 10। देख लो भाई साहब इसका सोल्यूशन, ये तो ऊपर जाएगा सोल्यूशन इसका।
भाई भवन
<clears throat> ये देखिए प्रोबेबिलिटी हो जाएगी 1 upon 10। So total number of favourable cases are there, how much favourable cases are there? 10, and total cases are 100, so exactly they will divide there and we will have the answer 1 by 10. Okay, come to the question number 14. लो भाई साहब कह रहा which pair of the angle are equal, कौन सा एंगल इक्वल होगा?
सर ये
O A upon O D equal to O C upon O D. हाँ बताओ कौन सा एंगल इक्वल होगा?
ए
ए सर एंगल ए होगा एंगल सी के एंगल बी होगा एंगल डी
हाँ देखो भाई साहब एंगल ए होगा एंगल सी के, आपका कहना है okay, angle A angle C के and angle, angle B angle D के, यही बोल रहे हैं आप।
आपके भक्त
वही सर ए वाला।
चलिए आपका आंसर ए कह रहा है, देखते हैं 14 का A, angle A equal to angle C and angle B equal to angle D, ठीक है ना।
Angle D. Yes.
तो <clears throat> एंगल ए जो है वो एंगल सी के इक्वल हो गया और एंगल डी जो है वो एंगल बी के इक्वल हो गया। अच्छा शाश्वत बताना है इसको, चलो देखो बताते हैं इसको।
हाँ।
देखिए आपके पास में यहाँ पर दो ट्रायंगल जो बने हुए थे,
हाँ लड़की।
दो ट्रायंगल जो बने हुए थे उसको लेकर के चलता हूँ मैं ऑपरेशन थिएटर पे।
ले साथ सर। सर लेके चलिए इसको ऑपरेशन थिएटर में।
<coughs> देखिए यहाँ पे जो ट्रायंगल बना हुआ है बेटा, देखो O A upon O D, O A upon O D, देखो देखो बेटा ध्यान दो, ओ ए इसकी साइड है और ओ डी इसकी साइड है।
Yes
O A upon O D is equal to O C upon O B.
अरे
और देखो ध्यान से ये एंगल और ये एंगल ऑलरेडी इक्वल है, है कि नहीं है? है कि इक्वल कि नहीं है?
yes
तो भाई कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स, आजू बाजू वाली साइड्स के रेशियो इक्वल हैं और आजू बाजू वाली साइड्स के रेशियो इक्वल हैं और आपके कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल हैं बीच वाला, तो कौन सी कॉन्ग्रुएंसी लग जाएगी यहाँ पे? एस ए एस। क्या लग जाएगी? S A S. अब ध्यान से देखो ए पॉइंट के करस्पॉन्डिंग यहाँ पे कौन बैठा है? सी। कौन बैठा है? सी। और डी पॉइंट के करस्पॉन्डिंग कौन बैठा है? बी, क्योंकि डी के जैसा बी है। तो यहाँ पे बनेगा A O D, triangle A O D. बोले यस और no?
yes sir.
Triangle A O D is, uh, similar to triangle C O B, C O B नहीं बेटा, ओ सी बी नहीं, सी ओ बी।
ओ सी बी।
क्या बनेगा?
ठीक है सर। सर आप यस सर।
सी ओ बी। क्लियर हुआ? अब देखिए भाई साहब, अब आपको बताना है कौन सा एंगल किसके, तो एंगल ए किसके करस्पॉन्डिंग है? सी के, तो angle A equal to angle C. अच्छा, एंगल डी किसके करस्पॉन्डिंग है? बी के, तो angle D equal to angle B. बोलो यस और नो। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा बैठा हुआ है इसमें? ए। शाश्वत क्लियर हुआ?
यस।
नहीं हुआ क्या?
नहीं हुआ।
चलो question number 14 is done. अब आइए क्वेश्चन नंबर 15 करते हैं। Question number root of the square this equal to बना कि नहीं बना?
बना सर।
सो सिंपल है भाई साहब, आंसर कितना आया? Plus minus zero point two D आया क्या?
Yes sir.
बिल्कुल सही है, इसका आंसर डी हो जाएगा। 15 का करेक्ट आंसर डी दिख ही रहा है। चलो बता देते हैं। देखो x square minus zero point zero four equal to zero, बोलो यस और नो। तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना हो गया? 0.04। बोलो यस की नो? हाँ या ना?
Yes sir.
चलो अब इसके बाद यदि सॉल्व करते नहीं बनता तो डेसिमल को ब्रेक कर दो। बोलो नीचे कितना बनेगा? 100।
अब एक खाता
ऊपर एक्स स्क्वायर हुआ 4 और नीचे कितना बना? 100। चार बटे सौ, स्क्वायर हटेगा तो क्या लगेगा?
टू
4 का रूट दो और 100 का रूट दस, तो आंसर कितना हुआ? 0.2। और प्लस और माइनस भी आएंगे तो आंसर हो गया डी, 0.2 प्लस माइनस में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 16 बच्चों। 6 times of the 6 times of the AP, मतलब एपी के 6 टर्म का 6 गुना is equal to 9 times of the 9 term, find the 15 term. बोलो क्या आया आंसर?
सर जीरो।
0 आया इसका आंसर, चेक करता हूँ। वेरी गुड बच्चों, आंसर है 0।
ज़ीरो आया।
B correct answer is 0। Very good.
पहले से लिखा था, पूछ ले।
धन्यवाद सर।
सो सिंपल, देख लीजिए सोल्यूशन क्या कह रहा है। छठवें टर्म का 6 गुना इक्वल है 9 टर्म का 9 गुना। डन, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ
फिर से बताइए।
भाई? 6 टर्म्स का 6 गुना जो है 9 टर्म के 9 टर्म्स, 9 टाइम्स के इक्वल है। क्लियर?
Yes sir.
अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो a equal to minus fourteen D आ जाएगा। और फिर आपसे ए प्लस ए फिफ्टीन पूछा गया तो ए फिफ्टीन कितना होता है?
Yes sir.
ए प्लस फोर्टीन डी, और ए की वैल्यू माइनस फोर्टीन डी है तो कैंसिल होकर के 0 आ जाएगा, मतलब 15 टर्म इक्वल टू 0।
में तो गलत था।
समझ में आया कि और क्लियर करूं?
सही है, सही है।
क्लियर है अक्षित?
क्लियर क्लियर।
अक्षित क्लियर है? डन। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> Yes, the solution of the following pair of equation. भाई सॉल्व कर लिया?
यस सर।
हाँ सर।
हाँ, एलिमिनेशन मेथड लगा के सॉल्व किया कि नहीं किया?
लगा लिया
आंसर कितना आया?
एक।
Very good, x equal to 5 and y equal to 1, ठीक है ना? डन, क्लियर है। चलिए <clears throat> x equal to 5 and y equal to 1। Next question है 18, the chord of a circle of radius 8 centimetre subtend right angle centre, length of the chord निकालनी है। क्या निकालनी है? Length of the chord.
sir ये
The chord of a circle of radius 8 centimetre subtend right angle. भाई राइट एंगल सबटेंड करती है तो आपको कॉर्ड की लेंथ निकालनी है। बोलो बनी कि नहीं बनी?
रहा है।
कितना आंसर आया?
बी।
बी आंसर आया एट रूट टू। चलिए देखिए, तो यहाँ पे क्या हो, पाइथागोरस थ्योरम लगेगी क्योंकि राइट एंगल सबटेंड हो रहा है कि नहीं हो रहा है। राइट एंगल है, ये एट है तो ये भी कितना होगा एट, और पाइथागोरस थ्योरम से इसको हाइपोटेनस मान के निकाल लेंगे एट रूट टू। डन हुआ।
Yes.
चलिए कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना।
Nothing.
चलिए तो जल्दी से सेक्शन बी स्टार्ट कर दीजिए, इसके बाद सेक्शन बी डिस्कस करेंगे।
सर अभी दो क्वेश्चन बचे हैं।
Sir अभी तो उन्नीस
अच्छा, इस उन्नीस बीस बचे हुए, ओके ओके ओके।
असर्शन रीजन
चलिए उन्नीस बीस करते हैं, देखते हैं क्या है सरसन, क्या reason.
मेरा उन्नीस वाला A
Okay, the chord of, ये तो हो गया।
अरे
क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का पहला पार्ट है, the HCF of the two number nine and their LCM is two hundred, two thousand sixteen.
क्योंकि रिजल्ट मेरा तो गया, मैं तो
If one number is, one number is fifty four then the another number is three thirty six. भाई साहब सबसे पहले क्या करिए, सबसे पहले क्या करना है आप लोग को, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके देखो, एलसीएम और एचसीएफ को मल्टीप्लाई करके देखो कि क्या एलसीएम और एचसीएफ का मल्टीप्लाई करने से प्रोडक्ट ऑफ द नंबर आ रहा कि नहीं आ रहा।
सर वही सर अपॉन में नाइन रख आ रहा है।
पहले तो ये चेक कर लो।
सर नाइन और फिफ्टी फोर को।
नहीं, सॉरी सॉरी, देखो बता रहा हूँ, एक बार बता रहा हूँ फिर से।
फिफ्टी फोर और
सर को बता
<clears throat> देखिए आपके पास जो नंबर है, आपके पास जो HCF of the two number nine and LCM is two thousand sixteen, HCF nine है, टू नंबर इज नाइन और देयर एलसीएम इज सिक्सटीन।
इन दोनों को इंटू
तो एक काम करो, नाइन और टू थाउजेंड सिक्सटीन का मल्टीप्लाई करो, ओके, और ये चेक करो कि क्या fifty four into three thirty six आ रहा कि नहीं आ रहा।
तो वन एट वन फोर फोर। सर मैंने तो सीधा फॉर्मूला लगाया।
सर आर आई इक्वल है।
आ रहा है, ठीक है ना भाई, ये भी करोगे तो वही चीज आएगी।
हाँ। वही सर।
आपके फॉर्मूले ने आप
Sir fifty four multiply three thirty six upon में नाइन रख।
तो टू हंड्रेड सिक्सटीन आया, टू थाउजेंड सिक्सटीन आया, मतलब बात वही है कि आपका फॉर्मूला सेटिस्फाई हो रहा है, मतलब ये मेथड है और ये जो है इसका फॉर्मूला हुआ, यस और नो।
बिल्कुल आया। यस सर हैविंग
हाँ, तो इस फॉर्मूले को करेक्ट कौन एक्सप्लेन कर रहा है? ए। क्या कौन कर रहा है?
ए
एक्सप्लेन कर रहा है। मतलब कि दो बोथ आर करेक्ट. पहली चीज दोनों क्या है?
करेक्ट।
करेक्ट है, दोनों, दोनों करेक्ट हैं। अब इसमें ये बताना है, और स्टेटमेंट नंबर ए पढ़ लूं, both A and R are correct है and R is the correct explanation of assertion A. तो यहां पर बताइए कि किस स्टेटमेंट को कौन, अ, एक्सप्लेन कर रहा है। ए को बी एक्सप्लेन कर रहा है, ए को आर एक्सप्लेन कर रहा है कि आर को एक्सप्लेन कर रहा है?
आर को ए।
आर को ए। चलिए देखते हैं नाइनटीन का, नाइनटीन का both R A are and true and reason R is the correct explanation of assertion A. देखिए
मेरा सही है।
मेरा तो बचपन में सही हुआ।
नहीं, आर जो है ए को कर रहा है, reason R is the correct explanation of A.
वही तो सर मैं बोला आर ए।
आपने कहा है आर को ए,
नहीं मैंने बोला आर ए को आर
सर आर ए को
हाँ आर ए को, आर किसको कर रहा है?
आर एक बार बार
आर ए को, ठीक है ना।
नहीं मैंने आर
यस, तो करेक्टली एक्सप्लेन कौन कर रहा है? आर एक्सप्लेन कर रहा है। किसको कर रहा है? ए को कर रहा है, है ना। आर जो है उसके पीछे का रीजन है कि हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, आर जो है उसके पीछे का रीजन है कि हम ऐसा क्यों कर रहे हैं। तो आर कर रहा है एक्सप्लेन किसको? ए को।
एक
डन, समझ में आया? तो इसका आंसर हो गया फर्स्ट, इसका आंसर होगा आर जो है ए को एक्सप्लेन करेगा। चलिए सो डन, वन मार्क्स आप लोगों ने लूट लिए। चलो अगला क्वेश्चन करते हैं।
बीस वाला करते
Question number 20, a 28 centimetre diameter circle is a paper bent to a conical cup, top shape is open at the top, the cup radius is 7 centimetre.
ए
लो भाई बताइए क्या लगाया आपने इसका?
है ना वही तो ए
ए लगाया है। चलिए देखते हैं ए सही है कि गलत है। तो बोथ ए बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर इज ए। तो 20 में से 20 देखिए कितने लोग को मिले हैं।
ये दे दिया जी लो।
चलिए वेरी गुड, तो करेक्ट आंसर ओके।
सर इसको बताइए, इसको बता दीजिए।
इसको बता दूं मैं, ओके <clears throat> चलिए इसको एक्सप्लेन कर देते हैं।
यस सर एक भी गलत नहीं। बढ़िया, अब कोई बोलेगा दो बच्चे जा रहे हैं।
देखिए कैसे करेंगे इसको। देखिए एसर्सन आपके पास दिया गया है at 28 centimetre diameter, 28 centimetre diameter circle, ये अपने पास में है एक सर्किल जिसका डायमीटर आपके पास में 28 सेंटीमीटर है। तो डी इक्वल टू कितना दिया आपके पास, 28 सेंटीमीटर है। ओके, और इस 28 सेंटीमीटर के डायमीटर को मतलब रेडियस इसकी कितनी होगी, 28/2 यानी कि 14 सेंटीमीटर। और कह रहा है इसको बेंट करके कोनिकल शेप में बनाया गया। बेंट करके किसमें बनाया गया है, कोनिकल शेप में।
कोनिकल
तो आप ध्यान से देखिए, जब आप इसको बेंट करते हैं, जब पूरे तरीके से आप बेंट करते हैं तो ये जो है, जब आप इसको बेंट करते हैं conical shape that is open at the top, open at the top, the cup radius is 7 centimetre.
top
अब कह रहा है कि ये जो है इसको बेंट करके आपने जो है ये इस तरीके से बना दिया है, ठीक है, इस तरीके से आपने इसको बेंट करके बना दिया है। तो बताइए जो इस कप की रेडियस आएगी वो कितने सेंटीमीटर है, 7 सेंटीमीटर है। यस, ये आपको बताना है। कैसे करेंगे बताइए इसको, <clears throat> कैसे करेंगे? तो देखिए बच्चों, जो क्वेश्चन नंबर 20 है ये थोड़ा सा प्रैक्टिकल मतलब आपको डिमॉन्स्ट्रेट करना पड़ेगा। एक आप क्या करिए, यहाँ पे एक आप सर्किल ले लीजिए, ठीक है ना, एक सर्किल आप बना लीजिए 28 सेंटीमीटर जिसका डायमीटर, मतलब 14 सेंटीमीटर रेडियस का आप एक सर्किल बना लीजिए। तो इसको अभी मैंने एक्टिविटी में क्लास में करवाया है। तो आप 14 सेंटीमीटर रेडियस का एक सर्किल बना लीजिए। अब इस सर्किल को आप बेंड करना शुरू करिए, तो आप मोड़ेंगे तो आप देखेंगे कि इतना पार्ट जो है ये इसके ऊपर ओवरलैप होकर के आ जाएगा और आपके पास कोन बन जाएगा। तो कंडीशन क्या निकलेगी कि जो मतलब आधा सर्किल का आपका सरकमफेरेंस था, आधे सर्किल का सरकमफेरेंस मतलब हाफ ऑफ 2 पाई आर जो था वो कन्वर्ट होके किस में हो चुका है, कैपिटल 2 पाई आर में। किस में हो चुका है, कैपिटल 2 पाई आर में। 2 से 2 कैंसिल कर दीजिए, पाई से पाई कैंसिल कर दीजिए।
Fourteen fourteen by two equal to seven.
ओके, तो यहाँ पर, तो यहाँ पर देखिए कितना 2 से 2 कैंसिल हो गया, आर से आर कैंसिल हो चुका है। अब एक Two pi, half of two pi r is equal to, yes. तो अब देखिए हमें रेडियस निकालनी है, तो टू आर इक्वल टू यहाँ पे कितना आ जाएगा फोर्टीन। सो कैपिटल आर जो हमारे पास आएगा नया वाले कोन का radius that is equal to fourteen का हाफ, मतलब कितने सेंटीमीटर हो जाएगा, सेवन सेंटीमीटर। दैट्स इट। तो ये था पहला पार्ट, अब कल करेंगे इसका अगला सोल्यूशन। Thank you.